नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, हमने पिछली वीडियो में ट्रायंगल कंप्लीट कर लिया। ट्रायंगल में हमने समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज और पाइथागोरस थ्योरम और समकोण त्रिभुज भी पढ़ लिया, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं कि पिछली वीडियो आपको काफी अच्छी लगी होगी, ठीक है। और दोस्तों कमेंट, लाइक और शेयर करना ना भूले और सब्सक्राइब भी साथ में, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मैं प्रभात कौशिक आज फिर से एक नई वीडियो के साथ, एक नए कंसेप्ट के साथ आप सभी का आपके अपने परिवार Discovery study circle के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो देखिए दोस्तों, आज की क्लास हम शुरू करते हैं एक नए अध्याय के साथ, ठीक है, जिसका नाम होगा समचतुर्भुज यानी कि रोम्बस, ठीक है। समचतुर्भुज, जैसे कि नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि समचतुर्भुज यानी कि सम का मतलब समान और चतुर्भुज यानी कि चार भुजा वाला, यानी कि एक ऐसी आकृति जिसकी चारों भुजाएं समान हो, ठीक है ना, एक ऐसी आकृति जिसकी चारों भुजाएं समान हो। देखिए दोस्तों, जैसे कि ये आकृति है आपके सामने, ठीक है, ये ए, ए, बी, सी और डी, ये एक कैसा चतुर्भुज हुआ? समचतुर्भुज, जिसकी चारों भुजाएं समान हैं, यानी कि ए बी बराबर किसकी होगी? बी सी के, बराबर किसकी होगी? सी डी के, बराबर किसकी होगी? ए डी के, यानी कि चारों भुजाएं यहाँ पे क्या होगी? समान होगी, ठीक है ना। अगर ए बी की वैल्यू मैं ए मानता हूं तो बी सी की वैल्यू भी कितनी होगी? ए, और सी डी भी कितनी होगी? ए, और ए डी भी कितनी होगी? ए, ठीक है। चारों भुजाएं क्या होगी? समान होगी। तो सबसे पहला जो पॉइंट बनेगा वो यही बनेगा कि समचतुर्भुज एक ऐसी आकृति है जिसकी चारों भुजाएं समान होती है, ठीक है। तो पहला पॉइंट है यही, समचतुर्भुज, समचतुर्भुज में चारों भुजाएं, चारों भुजाएं समान होती हैं, समान होती है। समचतुर्भुज में चारों भुजाएँ समान होती है। कहने का मतलब यह हुआ कि ए बी बराबर बी सी, ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी ए, ठीक है। चारों भुजाएँ क्या होगी दोस्तों? समान होगी। आप कहोगे कि ये तो वर्ग में भी होता है, स्क्वायर में भी होता है, ठीक है ना, ये तो वर्ग में भी होता है यानी कि स्क्वायर में भी होता है, लेकिन वहाँ पर चारों आंतरिक कोण 90 डिग्री के होते हैं, जबकि समचतुर्भुज में ऐसा नहीं होता, ठीक है ना। वहाँ पे चारों आंतरिक कोण क्या होंगे? 90 डिग्री के होंगे, लेकिन यहाँ पर समचतुर्भुज में आंतरिक कोण कभी भी 90 डिग्री का नहीं होगा, ठीक है ना। समझिए, <coughs> चारों भुजाएँ क्या होगी? समान होगी, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या बनता है कि विपरीत भुजाएँ, विपरीत भुजाएँ समांतर होती है, विपरीत भुजाएँ समांतर होती हैं, विपरीत भुजाएँ क्या होती है? समांतर होती है, ठीक है। कहने का मतलब ये हुआ कि ए बी समांतर किसके है? सी डी के, और बी सी किसके समांतर है? ए डी के, यानी कि ए बी पैरेलल है डी सी के और बी सी पैरेलल है ए डी के, ठीक है ना। ए बी पैरेलल सी डी और बीसी पैरेलल, बीसी पैरेलल किसके होगी? एडी के, ठीक है ना। तो ये क्या है? विपरीत भुजाएँ हैं। विपरीत भुजाएँ क्या होती है दोस्तों? समांतर होती है। एबी के विपरीत भुजा डीसी है और बीसी के विपरीत भुजा क्या है? एडी है, ठीक है ना। तो विपरीत भुजाएँ क्या होगी? समांतर होगी। तो सबसे पहला पॉइंट यही बनता है कि समचतुर्भुज की चारों भुजाएँ समान होती है और विपरीत भुजाएँ एक दूसरे के समांतर होती है, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट क्या बनेगा दोस्तों समचतुर्भुज के बारे में? तीसरा पॉइंट ये बनेगा कि समचतुर्भुज के दो एडजेसेंट एंगल यानी कि दो क्रमागत कोणों का योग हमेशा 180 डिग्री होता है, ठीक है ना। देखिए दो क्रमागत कोण यानी कि एडजेसेंट एंगल कौन से होंगे? अगर मैं एंगल बी की बात करूँ, अगर मैं एंगल बी की बात करूँ और इस एंगल को अगर मैं थीटा मानता हूँ तो इसका एडजेसेंट एंगल यानी कि क्रमागत कोण कौन सा होगा? ये थीटा है तो इसका क्रमागत कोण कौन सा होगा? ये वाला होगा। और इन दो कोणों का योग हमेशा क्या होगा? 180 डिग्री होगा। अगर ये थीटा है तो ये कोण कितना होगा दोस्तों? 180 माइनस थीटा। ये कितना होगा? 180 माइनस थीटा। तभी तो ना इनका योग 180 होगा भाई। थीटा प्लस 180 माइनस थीटा, तो थीटा से थीटा कटेगा तो बचेगा कितना? 180, ठीक है ना। <clears throat> तो एडजेसेंट एंगल यानी कि दो क्रमागत कोणों का योग क्या होगा? हमेशा 180 डिग्री होता है, ठीक है ना। तो दो समचतुर्भुज में दो क्रमागत कोणों का, दो क्रमागत कोणों का योग, दो क्रमागत कोणों का योग हमेशा 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है, ठीक है। देखिए ये थीटा है तो ये 180 माइनस थीटा हुआ, तो एंगल सी का जो क्रमागत कोण होगा ये होगा एंगल डी, तो ये कितना होगा दोस्तों, ये थीटा होगा, क्योंकि ये दोनों भी तो एक दूसरे के क्रमागत हुए। अगर ये 180 माइनस थीटा है तो इसे कितना होना पड़ेगा, इसको थीटा होना पड़ेगा, तभी तो इन दोनों का सम 180 होगा। आप कहोगे सर बिल्कुल 180 होगा, ठीक है। अगर ये थीटा है तो इसका मतलब एंगल ए को कितना होना पड़ेगा, एंगल ए को, एंगल ए को 180 माइनस थीटा होना पड़ेगा, तभी इन दोनों का सम 180 होगा, ठीक है ना। तो इस थीटा का जो क्रमागत कोण होगा वो 180 माइनस थीटा, यानी कि एंगल डी का क्रमागत कोण ए, एंगल ए का क्रमागत कोण बी, और एंगल बी का क्रमागत कोण सी, और एंगल सी का क्रमागत कोण डी। तो इस तरीके से समचतुर्भुज में प्रत्येक दो क्रमागत कोणों का योगफल हमेशा 180 होगा, 180 होगा, ठीक है ना। देखिए अगर क्रमागत कोणों का योग 180 है दोस्तों, तो आपको दिख ही रहा होगा कि एंगल बी का मान वही होगा जो एंगल डी का होगा। तो इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं कि दो विपरीत कोणों का मान हमेशा समान रहता है। दो विपरीत कोणों का मान क्या रहेगा, हमेशा समान रहता है, ठीक है ना। देखिए दोस्तों दो विपरीत कोणों का मान हमेशा क्या रहेगा, समान रहेगा। जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा कि एंगल बी का मान थीटा है तो एंगल डी का मान भी थीटा है, एंगल ए का मान 180 माइनस थीटा है तो एंगल सी का मान भी 180 माइनस थीटा है। तो मैं ये कह सकता हूं कि दो विपरीत कोणों का मान हमेशा समान रहता है, ठीक है। देखिए तो तीसरा जो फोर्थ पॉइंट यही बनेगा आपका कि दो विपरीत विपरीत कोण, दो विपरीत कोण, दो विपरीत कोण हमेशा, दो विपरीत कोण हमेशा समान होते हैं। क्या होते हैं बेटा, समान होते हैं। दो विपरीत कोण हमेशा समान होते हैं, यानी कि समचतुर्भुज में दो विपरीत कोण हमेशा समान होते हैं। क्लियर हुई बात यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या बनेगा मेरे भाई, नेक्स्ट पॉइंट को समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों अगर मैं नेक्स्ट पॉइंट की बात करूं, <coughs> यहां तक आपको समझ में आ ही रहा होगा। पहला पॉइंट क्या था कि सम चतुर्भुज की सम चतुर्भुज की सभी भुजाएँ, यानी कि चारों भुजाएँ क्या होगी? समान होगी और विपरीत भुजाएँ समांतर होगी। और तीसरा जो पॉइंट था कि दो क्रमागत कोणों का योग हमेशा 180 होता है। अगर दो कर्मा क्रमागत कोणों का योग 180 होगा तो विपरीत कोण का मान भी हमेशा क्या होगा मेरे भाई? विपरीत कोण का मान भी हमेशा समान होता है, ठीक है। अगर मैं बात करूं अब समचतुर्भुज के विकर्ण की, तो दोस्तों समचतुर्भुज का विकर्ण कभी भी समान नहीं होते। समचतुर्भुज का विकर्ण हमेशा एक बड़ा होता है और एक छोटा होता है। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि जो समचतुर्भुज होता है उसमें एक विकर्ण बड़ा होगा और एक विकर्ण दूसरे से छोटा होगा, ठीक है। तो देखिए, तो नेक्स्ट पॉइंट यही बनेगा जो पांचवा पॉइंट बनता है कि समचतुर्भुज के विकर्ण, यानी कि विकर्ण की बात कर रहा हूं तो विकर्ण पे ही बात करें, ठीक है। ये तो आप समझ ही गए होंगे कि हम समचतुर्भुज की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो विकर्ण, तो समचतुर्भुज का विकर्ण या के विकर्ण, विकर्ण एक दूसरे के समान नहीं होते। एक विकर्ण एक दूसरे के, एक दूसरे के समान नहीं होते, अर्थात बराबर समान नहीं होते, अर्थात बराबर नहीं होते। क्लियर होगी बात, ठीक है। यानी कि अगर मैं यहाँ पे विकर्ण बनाऊं या फिर मैं एक छोटा सा अलग <clears throat> चित्र बना देता हूं, देखिए देखिए दोस्तों, मान के चलो कि ये समचतुर्भुज है, मानना क्या ये है ही समचतुर्भुज, ठीक है। देखिए ठीक है भाई, देखिए अब मैं बोल रहा हूं कि समचतुर्भुज के विकर्ण क्या होते हैं, समान नहीं होते। अगर एक विकर्ण ये है इसका, ठीक है, और एक विकर्ण आपका ये है, ठीक है, एक विकर्ण आपका ये है, ये पॉइंट क्या है ए, ये पॉइंट क्या है बी, ये पॉइंट क्या है सी और ये पॉइंट क्या है डी, ठीक है। तो मैं बात कर रहा हूं विकर्ण की, तो विकर्ण एक दूसरे के समान नहीं होते, यानी कि अगर इसको मैं डी वन नाम दे दूं और इसको मैं डी टू नाम दे दूं तो विकर्ण एक दूसरे के समान नहीं है। इसका मतलब AC not equal to BD, AC not equal to BD। इसका मतलब क्या होगा दोस्तों कि AC Not equal to B D. ठीक है दोस्तों, सबसे जरूरी बात तो यही थी आपके लिए कि समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे के समान नहीं होते। और जो नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, उसका सबसे ज्यादा यूज करते हैं हम, ठीक है ना, उसका सबसे ज्यादा यूज करते हैं, वो नेक्स्ट पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वो ये समझ लो कि वो एक थ्योरम भी है अपने आप में, नाइन्थ क्लास की एक थ्योरम है। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर और बराबर बराबर प्रतिच्छेद करते हैं, बराबर बराबर क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है ना, 90 डिग्री पर काटते हैं। समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते हैं दोस्तों, ठीक है, ये अगला पॉइंट है, ठीक है। देखिए तो नेक्स्ट पॉइंट क्या था दोस्तों, छठा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हुआ कि समचतुर्भुज के विकर्ण, समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को, एक दूसरे को, एक दूसरे को 90 डिग्री, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक दूसरे को 90 डिग्री, 90 डिग्री पर बराबर बराबर काटते हैं, बराबर बराबर काटते हैं, बराबर बराबर काटते हैं, ठीक है ना। यानी कि समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर और समान रूप से प्रतिच्छेद करते हैं, बराबर बराबर काटते हैं। देखिए भाई, अगर मैं ये समचतुर्भुज बना दूं, अगर मैं ये कोई समचतुर्भुज बना दूं, ठीक है ना, तो मैंने आपसे ये कहा कि समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते हैं, और वो भी कैसे, बराबर बराबर, ठीक है ना। देखिए एक सेकंड बन नहीं पा रहा जो मैं बनाना चाह रहा, ठीक है। ये हुआ समचतुर्भुज A B C D, A B C और डी। और मैं ये कहना चाहता हूं कि समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते हैं। मान के चलिए ये पॉइंट ई है, ये क्या है, पॉइंट ई, ठीक है।
और बराबर बराबर काटते हैं। कैसा काटते हैं? बराबर बराबर, यानी कि डीई की वैल्यू वही होगी जो बीई की है, ठीक है, और एई की वैल्यू वही होगी जो सीई की है। ये कहना चाहता हूं मैं, ठीक है, कि समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर और बराबर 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 काटते हैं। इसका मतलब डीई की वैल्यू वही होगी जो बीई की है। पहला पॉइंट तो ये हो गया इसमें, ठीक है। और या फिर मैं कह सकता हूं कि एई की वैल्यू वही होगी जो सीई की है, जो सीई की है, किसकी है? सीई की, ठीक है, जो सीई की है। तो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस, इस थ्योरम का सबसे ज्यादा यूज है। हम क्वेश्चन में समचतुर्भुज के क्वेश्चन जो भी आएगा तो अगर हमें साइड निकालनी है तो मैं सबसे ज्यादा यूज मैं इसी का करने वाला हूं, ठीक है दोस्तों, ठीक है। देखिए सबसे पहला पॉइंट क्या हुआ समचतुर्भुज के बारे में कि समचतुर्भुज की भुजाएं, प्रत्येक भुजाएं समान होगी, विपरीत भुजाएं क्या होगी? समांतर होगी, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या था कि समचतुर्भुज के दो क्रमागत कोणों का योग 180 होगा। तीसरा पॉइंट क्या था कि समचतुर्भुज के विपरीत कोण हमेशा समान होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या था कि समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे के समान नहीं होते, हमेशा एक बड़ा होगा और एक छोटा होगा, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट जो सबसे खास और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है ना, समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर और बराबर बराबर काटते हैं। तो दोस्तों ये तो थी इसकी थ्योरी। अब हम पढ़ने वाले हैं समचतुर्भुज के फॉर्मूले, ठीक है ना। समचतुर्भुज के फॉर्मूले कोई ज्यादा फॉर्मूले नहीं है, केवल दो ही फॉर्मूले पढ़ने हैं हमें इसके बारे में, क्योंकि हम समचतुर्भुज के क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त केवल पाइथागोरस थ्योरम का ही यूज करेंगे। कोई अलग से क्षेत्रफल निकालने का या साइड निकालने का या विकर्ण निकालने का कोई अलग से हम फॉर्मूला नहीं पढ़ेंगे, ठीक है ना दोस्तों। तो सबसे ज्यादा यूज हम किसका करते हैं ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम, और पाइथागोरस थ्योरम में बेटा हम ट्रिपलेट का यूज करते हैं, जो कि मैं पहली क्लास में आपको पहले ही बता चुका हूं, ठीक है। देखिए तो <coughs> अगर मैं बात करूं समचतुर्भुज के फॉर्मूलों की, तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा समचतुर्भुज का चित्र देखिए सबसे पहले आप, ठीक है ना। अगर मैं इसमें एक विकर्ण D1 मान लूं और एक विकर्ण क्या मान लूं D2, ठीक है। ये कोई समचतुर्भुज है ए बी सी और डी, ये रोम्बस है, ठीक है ना, जिसमें प्रत्येक साइड क्या होगी, आपस में बराबर होगी, ठीक है। ये हम थ्योरी पहले ही पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो अगर मैं, अगर मैं क्या कर दूं, अगर मैं इस बीडी को D1 नाम दे दूं, क्या दे दूं, D1, BD को क्या नाम दे दूं, D1, ये D1, ठीक है।
और एसी विकर्ण को क्या नाम दे दूं, डी टू। ये हुआ हमारा डी टू। तो आप मुझे एक बात बताओ, क्या ये एसी और ये बीडी समचतुर्भुज के विकर्ण है? आप कहोगे सर बिल्कुल। तो अभी अभी जैसा कि हमने पढ़ा कि ये एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते हैं, आप कहोगे सर बिल्कुल। तो समचतुर्भुज की जो साइड होती है क्या वे सारी बराबर होगी? जी बिल्कुल, समचतुर्भुज चतुर्भुज की साइड सब बराबर है, यानी कि एडी किसके बराबर है, डीसी के, और एबी और <clears throat> बीसी ये सब क्या है, बराबर है। अगर ये ए है तो ये भी क्या होगी, साइड ए होगी, ये भी साइड क्या होगी दोस्तों, ए होगी, और ये भी साइड क्या होगी, ए होगी। क्लियर हुई बात यहां तक? और हम पहले ही ट्रायंगल का कंसेप्ट पढ़ चुके, ट्रायंगल में हम समबाहु त्रिभुज भी पढ़ चुके, समद्विबाहु त्रिभुज भी पढ़ चुके। अगर मैं इसकी बात करूं किसकी, समचतुर्भुज में, ये जो समचतुर्भुज है पूरा, ये एसी जो विकर्ण है, एसी जो विकर्ण है, इस पूरे समचतुर्भुज को दो बराबर क्षेत्रफल में बांटता है। देखिए दोस्तों, ये एक लास्ट पॉइंट और लिख सकते हो आप कि समचतुर्भुज का जो विकर्ण होता है पूरे समचतुर्भुज को दो बराबर क्षेत्रफल में बांट देगा, दो बराबर क्षेत्रफल में बांट देगा। यानी कि जो एसी विकर्ण है इस पूरे समचतुर्भुज को एक तो ट्रायंगल एडीसी में और एक ट्रायंगल एबीसी में बांटेगा, जिसका क्षेत्रफल इसके क्षेत्रफल के समान होगा। अगर मैं दोनों, दोनों डायगोनल की बात करूं, दोनों विकर्ण की बात करूं, तो दोनों विकर्ण के द्वारा बनाए गए चार त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा दोस्तों वो भी समान होगा। यानी कि अगर इसका क्षेत्रफल एक है तो इसका भी एक होगा, इसका भी एक होगा और इसका भी एक होगा। ठीक है ना दोस्तों। तो समचतुर्भुज के विकर्ण क्या करते हैं, इक्वल इक्वल एरिया में चार त्रिभुजों में बांट देगा, क्षेत्रफल में समान होंगे। ठीक है, लेकिन हम केवल बात कर रहे हैं अभी एसी विकर्ण की, ठीक है ना, केवल और केवल एसी विकर्ण की बात कर रहा हूं मैं। ठीक है, समझिए, अगर मैं बात करूं केवल एसी विकर्ण की, समझिए भाई, आप मुझे ये बताओ, आप मुझे ये बताओ कि जो एसी विकर्ण है, क्या ये एसी विकर्ण इस पूरे समचतुर्भुज को दो त्रिभुजों में बांट रहा है, एक तो एडीसी में और एक एबीसी में, एबीसी में, ठीक है। और ये जो त्रिभुज एडीसी आपको दिखाई दिया, इसमें एडी और डीसी क्या दोनों समान है? आप कहोगे सर बिल्कुल। तो क्या ये जो त्रिभुज है एडीसी ये एक समद्विबाहु त्रिभुज होगा, आइसोसेलेस ट्रायंगल होगा। आइसोसेलेस ट्रायंगल यानी कि समद्विबाहु जिसकी दो भुजाएं समान हो। आप कहोगे सर बिल्कुल कि एडी की वैल्यू वही है, एडी की लंबाई वही है जो सीडी की लंबाई है, तो इसका मतलब ये तो समद्विबाहु त्रिभुज हुआ, ठीक है ना। और ये जो होगा, ये जो होगा डी, ये मान लो ई पॉइंट है, यहाँ पे क्या है, ई पॉइंट। तो जो ये डी से हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया हुआ है, जो हमने डी से परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, किया, किया हुआ है, तो ये जो पॉइंट होगा ई अब, तो क्या ये मध्य बिंदु नहीं कहलाएगा? क्योंकि सम चतुर्भुज, वो सॉरी, समद्विबाहु त्रिभुज में जो परपेंडिकुलर ड्रॉ होता है वो सामने वाले साइड को समद्विभाजित करता है। तो इसका मतलब ई पॉइंट क्या होगा दोस्तों? ये ई पॉइंट क्या होगा? ये ई पॉइंट मध्य बिंदु होगा। किसका मध्य बिंदु होगा दोस्तों? एसी का मध्य बिंदु होगा। क्लियर हुई बात? अगर मैं इस एडीसी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल दूं और उसका मैं डबल कर दूं तो क्या आपका इस समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकलेगा कि नहीं निकलेगा? आप कहोगे सर बिल्कुल समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकलेगा। तो आप मुझे एक बात बताओ, इस एसी की वैल्यू क्या होगी दोस्तों? इस एसी की वैल्यू क्या होगी दोस्तों? एसी की वैल्यू क्या? एसी बेस का काम करेगा इस त्रिभुज एडीसी के लिए, एसी बेस का काम करेगा, एसी यानी कि आधार का काम करेगा। और इस आधार की लंबाई कितनी है दोस्तों? D2, ठीक है ना। तो आप मुझे बताओ ये जो डीबी है, डीबी, ये डीबी का मतलब है D1, लेकिन ये मध्य बिंदु होगा, इधर से भी ये मध्य बिंदु का काम करेगा। तो इसका मतलब ये जो डीई की हाइट होगी, ये जो डीई, ये हाइट हुई डीई, डी की वैल्यू कितनी होगी दोस्तों? D1 by two होगी कि नहीं? आप कहोगे सर बिल्कुल D1 by two, क्योंकि समचतुर्भुज में विकर्ण एक दूसरे को बराबर बराबर प्रतिच्छेद करते हैं। अगर ये D1 है तो DE की value D by D one by two होगी। तो आप मुझे बताओ area of triangle, area of triangle A D C बराबर कितना होगा? एक बटा दो बेस इंटू हाइट। तो बेस कितना है दोस्तों? एसी। बेस कितना है दोस्तों? एसी। और हाइट कितनी है भाई? हाइट इसकी कितनी है? डीई। हाइट कितनी होगी बेटा? डीई। तो आप मुझे बताओ कि एक बटा दो एसी की वैल्यू कितनी है भाई? D2, और डीई की वैल्यू कितनी है? D one by two, D one by two. ये जो क्षेत्रफल निकला, ये जो क्षेत्रफल निकला, ये केवल और केवल ट्रायंगल एडीसी का निकला। लेकिन हमें समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना है, तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल इस वाले ट्रायंगल के क्षेत्रफल का दो गुना होगा। तो इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि अगर मुझे, अगर मुझे समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना है, ठीक है ना, अगर मुझे area of rhombus A B C और डी चाहिए, तो मैं कह सकता हूं कि दो गुना है किसका? Area of triangle, area of triangle A D C, ठीक है ना, area of triangle A D C. तो दो गुना एरिया ऑफ ट्रायंगल कितना हुआ? दो दूनी चार, एक बटे चार D one into D two. तो जब आप दो से इसको काट दोगे दो बार, तो ये क्या बनेगा? एक बटा दो D one into D two, एक बटा दो D one into D two. तो ये समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकाल दिया हमने, इस समचतुर्भुज का क्षेत्रफल। क्लियर हुई बात यहां तक? लेकिन आपको ये प्रूफ याद हो चाहे ना हो, लेकिन आपको ये डायरेक्ट फॉर्मूला याद होना जरूरी है, ठीक है ना।
ये फॉर्मूला आपके डायरेक्ट याद होना ज़रूरी है, ठीक है ना? तो समचतुर्भुज का जो क्षेत्रफल का फॉर्मूला होगा, वो क्या होगा दोस्तों? एक बटा दो D one into D two. D one क्या है? पहले वाला डायगोनल और डी टू क्या है? दूसरे वाला डायगोनल। और विकर्ण कभी भी एक दूसरे के समान नहीं होते, लेकिन विकर्ण एक दूसरे को नब्बे डिग्री पर प्रतिच्छेद करेंगे, वो भी बराबर बराबर। क्लियर हुई बात? ठीक है तो विकर्णों का गुणनफल, हम ये भी कह सकते हैं कि विकर्णों का गुणनफल का हाफ़ करना है। अगर समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना है तो विकर्णों के गुणनफल का क्या करना है दोस्तों? हाफ़ करना है। क्लियर हुई बात यहाँ तक? ठीक है, देखिए तो अगर मैं इस सब सॉरी इस समचतुर्भुज के परिमाप की भी बात करूँ, देखिए, अगर मैं समचतुर्भुज के परिमाप की भी बात करता हूँ, दोस्तों, परिमाप का मतलब कुछ नहीं होता, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको पिछली आकृति में कि अगर चार भुजाओं से कोई आकृति घिरी हुई है तो परिमाप का मतलब क्या है, उस आकृति के चारों तरफ़ को घूम जाना अब परिमाप कहलाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो परिमाप की अगर मैं बात करूँ, पेरीमीटर की बात करूँ, तो पेरीमीटर क्या होगा दोस्तों? A plus A plus A plus A, यानी कि फोर ए। इसका मतलब क्या होगा? परिमाप क्या होगा? फोर ए, ठीक है ना। देखिए <coughs> समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, सम समचतुर्भुज का क्षेत्रफल यानी कि एरिया, एरिया, ठीक है ना। क्या होगा दोस्तों? एक बटा दो D one into D two, विकर्ण, विकर्णों के गुणनफल का हाफ़, ठीक है ना, विकर्णों के गुणनफल का हाफ़, ठीक है ना। अगर मैं परिमाप की बात करता हूँ, परिमाप, परिमाप यानी कि पेरीमीटर पी, तो पी क्या होगा दोस्तों? फोर ए, यानी कि चार into side, four into side, ठीक है, ये हो गया परिमाप, ठीक है। तो ये दो ही फॉर्मूले हैं मेरे भाई इसमें, बाकी तो हम इसमें पाइथागोरस थ्योरम से ही क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, ठीक है ना। पाइथागोरस थ्योरम से जब मैं क्वेश्चन आपको कराऊँगा तब मैं समझाऊँगा कि हम पाइथागोरस थ्योरम का प्रयोग कैसे करते हैं, ठीक है ना, पाइथागोरस थ्योरम का प्रयोग कैसे करते हैं। देखिए एक सेकंड, देखिए तो दोस्तों अब तक हमने क्या जाना समचतुर्भुज के बारे में। सबसे पहले हमने उसकी थ्योरी पढ़ी, दूसरी हमने उसके फॉर्मूले पढ़े, ठीक है ना। तो मैं उम्मीद करता हूं ये चीज तो आपको अच्छे से समझ में आई गए होंगे। तो अब एक नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं हम, पैरेललोग्राम यानी कि समांतर चतुर्भुज। पैरेललोग्राम यानी कि समांतर चतुर्भुज, समझिए समांतर चतुर्भुज। तो आज का कंसेप्ट दूसरा क्या होगा? समांतर चतुर्भुज। इसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पैरेललोग्राम।
पैरेललोग्राम, ठीक है ना। पैरेललोग्राम क्या होता है, समांतर चतुर्भुज क्या होता है, समझने का प्रयास करते हैं। पैरेललोग्राम का मतलब क्या होगा दोस्तों कि एक ऐसी आकृति जिसकी आमने सामने की भुजाएँ यानी कि विपरीत भुजाएँ बराबर हो और समांतर हो, ठीक है। तो पैरेललोग्राम का मतलब जिसकी आमने सामने की भुजाएँ बराबर हो और क्या हो, समांतर हो। आप कहोगे सर ये चीज तो हमें आयत में भी पढ़ाई गई थी, लेकिन मेरे भाई आयत में मैंने एक बात और बताई थी कि आयत के चारों आंतरिक कोण 90 डिग्री के होते हैं, लेकिन यहाँ पर समांतर चतुर्भुज में ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल नहीं होगा समांतर चतुर्भुज में, वो केवल आयत में होता है, ठीक है ना दोस्तों। ठीक है, पहला पॉइंट सबके लिए सेम था, आयत के लिए भी और समांतर चतुर्भुज के लिए भी, लेकिन वहाँ पर 90 डिग्री का कोण होगा, लेकिन यहाँ पर समांतर चतुर्भुज में आंतरिक कोण का मान 90 डिग्री कभी नहीं होगा, ठीक है। देखिए मैं आकृति बनाना, बना रहा हूँ, देखिए समझिए, ये एक कोई पैरेललोग्राम है यानी कि समांतर चतुर्भुज है, ठीक है, ये कोई समांतर चतुर्भुज है, ठीक है, जिसका मैं नाम भी रख देता हूँ कि ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, ठीक है। तो इसमें आमने सामने की जो भुजा होगी वो एक दूसरे के बराबर होगी, यानी कि मैं कह सकता हूँ कि ए बी जो है डी सी के बराबर है, साथ में जो ए बी होगी, ये जो ए बी होगी, ये ए बी इस डी सी के क्या होगी, पैरेलल भी होगी, समांतर भी होगी। बात समझ में आई, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ बी सी की, तो ये बी सी जो साइड होगी वो इस ए डी के क्या होगी दोस्तों, समान होगी, और साथ में ये क्या होगी, ये बी सी इस, ये बी सी जो साइड होगी ये इस ए डी साइड के पैरेलल होगी, समांतर होगी। क्लियर होगी बात यहाँ पे। तो पहला पॉइंट दोस्तों यही बनता है कि समांतर चतुर्भुज का, समांतर चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएँ समांतर होती है और बराबर होती है, ठीक है ना। तो पहला पॉइंट लिखता हूँ मैं, समांतर चतुर्भुज में, समांतर चतुर्भुज में आमने सामने की भुजा, आमने सामने की भुजा, आमने सामने की भुजा एक दूसरे के बराबर, एक दूसरे के बराबर और समांतर होती है, समांतर होती है, ठीक है। कहने का मतलब क्या हुआ मेरे भाई, कहने का मतलब ये हुआ कि ए बी बराबर किसके है दोस्तों, ए बी बराबर है सी डी के, ए बी बराबर किसके है, सी डी के, और ए बी डी सी के पैरेलल भी है, ठीक है ना। ए बी जो होगा वो इस डी सी के पैरेलल भी होगा, ठीक है। एक पॉइंट तो ये हुआ, ठीक है। और यहाँ पे जो बी सी है, बीसी, बीसी इस ए डी के क्या होगा दोस्तों, बीसी इस एडी के बराबर भी होगा और बीसी समांतर भी होगा दोस्तों एडी के। क्लियर होगी बात। तो ये पहला पॉइंट हुआ कि समांतर चतुर्भुज में, समांतर चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएँ एक दूसरे के समान होती है और पैरेलल भी होती है, यानी कि समा, समांतर भी होती है और समान भी होती है, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूँ तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट में हमें यह समझना पड़ेगा कि समांतर चतुर्भुज में, समांतर चतुर्भुज में दो एडजेसेंट एंगल, एडजेसेंट एंगल का मतलब क्या होगा, विपरीत, दो एडजेसेंट एंगल का मतलब दो क्रमागत कोण, दो क्रमागत कोणों का जो योगफल होगा वो क्या होगा दोस्तों, 180 डिग्री होगा। यानी कि मैं ये कह सकता हूँ कि अगर एंगल ए थीटा है तो हमारा एंगल बी क्या होगा दोस्तों, 180 माइनस थीटा होगा, 180 माइनस थीटा होगा। क्लियर होगी बात यहाँ पे, 180 माइनस थीटा। जबकि आयत में यहाँ पर क्या था, आयत में यहाँ पर प्रत्येक आंतरिक कोण 90 डिग्री का था, लेकिन समांतर चतुर्भुज में मेरे भाई ऐसा नहीं है, ठीक है ना। अगर ये एंगल थीटा है तो ये कितना होगा, 180 माइनस थीटा होगा, ठीक है ना। दो एडजेसेंट एंगल यानी कि दो क्रमागत कोणों का योगफल 180 होगा। ये थीटा है तो ये 180 माइनस थीटा होगा। तो एंगल बी का, एंगल बी का जो एडजेसेंट एंगल होगा वो एंगल सी होगा। ये 180 माइनस थीटा है मेरे भाई, तो ये थीटा होगा। इन दोनों कोणों का योगफल 180 बनेगा। एंगल सी का जो एडजेसेंट एंगल होगा तो एंगल डी होगा। अगर ये थीटा है तो ये कितना होगा मेरे भाई, ये 180 माइनस थीटा होगा। आप कहोगे सर बिल्कुल ये तो समान समांतर चतुर, सम, सम चतुर्भुज की तरह की तरह ही है ना। जैसे सम चतुर्भुज में हमने बोला कि दो एडजेसेंट एंगल का जो सम होगा यानी कि दो क्रमागत कोणों का योगफल 180, ठीक उसमें भी सेम ऐसे ही है, ठीक है। तो यहाँ भी सेम ऐसे ही है और सम चतुर्भुज में भी सेम ऐसे ही है, इसलिए दोनों ही कंसेप्ट को मैं एक साथ ही लेके आया हूँ, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों, तो दूसरा पॉइंट क्या हुआ कि दो क्रमागत कोणों का योगफल, दो क्रमागत कोणों का योगफल, दो क्रमागत कोणों का योगफल हमेशा हमेशा क्या होगा? 180 डिग्री होगा, ठीक है ना, 180 डिग्री। तीसरा पॉइंट को समझने का प्रयास करते हैं। तीसरा पॉइंट हमारा क्या है मेरे भाई, अगर एडजेसेंट एंगल का सम 180 है तो आपको दिख ही रहा होगा कि एंगल ए एंगल सी के बराबर है, एंगल बी एंगल डी के बराबर है। तो मैं ये कह सकता हूं कि विपरीत कोण हमेशा यहां पर भी समान होते हैं। जैसे कि समचतुर्भुज में बताया गया कि विपरीत कोण वहां पर समान है, ठीक इसी तरीके से यहां पर भी विपरीत कोण क्या होंगे दोस्तों, समान होंगे, ठीक है ना। तो यहां पर क्या होगा, विपरीत कोण, विपरीत कोण, समांतर चतुर्भुज के विपरीत कोण हमेशा समान होते हैं, हमेशा समान होते हैं, हमेशा क्या होते हैं मेरे भाई, हमेशा समान होते हैं, ठीक है ना दोस्तों, हमेशा समान होते हैं। यानी कि एंगल ए एंगल सी के बराबर, एंगल ए बराबर एंगल सी और एंगल बी बराबर एंगल डी, एंगल बी बराबर एंगल डी। क्लियर हुई बात। अब अगर मैं बात करूं इसके विकर्ण की, इसके डायगोनल की, तो नेक्स्ट पॉइंट में हम अगर बात करें इसके विकर्ण की, इसके डायगोनल की, तो दोस्तों जिस प्रकार मैंने समचतुर्भुज में आपको यह बताया कि समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे के बराबर नहीं होते, ठीक उसी तरीके से समांतर चतुर्भुज में यानी कि पैरेललोग्राम में भी विकर्ण एक दूसरे के समान नहीं होंगे, ठीक है ना। तो विकर्ण एक दूसरे के यहां पर भी समान नहीं होते, ठीक है ना। तो विकर्ण, विकर्ण एक दूसरे के, एक दूसरे के समान नहीं होते, एक दूसरे के समान नहीं होते। यानी कि अगर मैं इसकी बात करूं, यहां पे एक छोटा सा मैं समांतर चतुर्भुज बनाता हूं ताकि आपको क्लियर हो बात। यानी कि ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, ठीक है ना। देखिए अगर मैं इसके विकर्ण की बात करूं तो एक विकर्ण तो ए सी होगा और एक विकर्ण इसका दोस्तों क्या होगा, एक विकर्ण इसका दोस्तों बी डी होगा। तो यहां पर जो ए सी और बी डी है ये एक दूसरे के बराबर नहीं है, तो ए सी और बी डी एक दूसरे के बराबर नहीं है, not equal to B D, A C बराबर not equal to B D, ठीक है ना दोस्तों। और सबसे जरूरी बात क्या होगी कि समांतर चतुर्भुज में विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर नहीं काटते। तो अगले पेज पे मैं लिख देता हूं कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण, नेक्स्ट पॉइंट कौन सा था, ये पॉइंट है लास्ट का चौथा। तो पांचवा जो पॉइंट होगा, पांचवा पॉइंट क्या होगा कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण, समांतर चतुर्भुज के विकर्ण समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को, समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को, एक दूसरे को 90 डिग्री पर, 90 डिग्री पर नहीं काटते, पर नहीं काटते, नहीं काटते। यानी कि अगर गलती से आप ये पढ़ लोगे कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते तो ये गलत हो जाएगा। तो सम चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते हैं, न कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण, ठीक है ना। तो 90 डिग्री पर नहीं काटते, याद रखना इस बात को कि नहीं काटते। क्लियर हुई बात। समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे के बराबर नहीं होते और समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को नब्बे डिग्री पर नहीं काटते। और नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट होगा कि समांतर चतुर्भुज का विकर्ण पूरे समांतर चतुर्भुज को दो बराबर क्षेत्रफलों में प्रतिच्छेद करता है, दो बराबर क्षेत्रफलों में प्रतिच्छेद करता है। कहने का मतलब यह हुआ कि अगर ये हमारा समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी है, ए बी सी और डी है, ठीक है ना, और मैं इसमें एक विकर्ण बना देता हूं एसी, एक विकर्ण क्या बना दिया मैंने, एसी। तो जो एसी विकर्ण होगा, एसी विकर्ण होगा, इस पूरे समांतर चतुर्भुज को दो बराबर क्षेत्रफलों में बांट देगा, यानी कि इसका क्षेत्रफल अगर एक है तो इसका भी क्षेत्रफल एक होगा, ठीक है। तो समांतर चतुर्भुज का कोई भी एक विकर्ण पूरे समांतर चतुर्भुज को दो बराबर क्षेत्रफलों में बांटता है। अगर मैं बीडी विकर्ण भी बना दूं इसका, अगर मैं इसका बीडी विकर्ण भी बना देता हूं तो आप इस बात को भी समझना कि ये बीडी विकर्ण है, तो समांतर चतुर्भुज के विकर्णों के द्वारा बनाए गए चार त्रिभुजों के क्षेत्रफल हमेशा समान होंगे। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि अगर इस त्रिभुज का क्षेत्रफल एक है तो इस त्रिभुज का भी क्षेत्रफल एक होगा, इस त्रिभुज का भी क्षेत्रफल एक होगा और इस त्रिभुज का भी क्षेत्रफल एक होगा। और ये आमने सामने वाले जो त्रिभुज होंगे ना मेरा भाई, ये सर्वांगसम होंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे। क्लियर होगी बात, जो कि ज्योमेट्री का पोर्शन है, हमें मेंसुरेशन में कॉन्ग्रुएंसी की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है ना। चलिए ज्योमेट्री में पढ़ेंगे इस बात को तो हम, ठीक है। तो लिखने की जरूरत नहीं है, आप खुद लिख लेना कि समांतर चतुर्भुज के जो विकर्ण होंगे इसके द्वारा, इसके द्वारा बनने वाले चार त्रिभुजों का क्षेत्रफल समान होगा, या फिर एक विकर्ण के द्वारा पूरे समांतर चतुर्भुज के द्वारा बना दो त्रिभुज के क्षेत्रफल क्या होंगे भाई, समान होंगे, ठीक है। तो चलिए अगर मैं बात करता हूं समांतर चतुर्भुज के फॉर्मूले की, समांतर चतुर्भुज के फॉर्मूले की, ठीक है ना। तो सबसे पहले ये कोई समांतर चतुर्भुज हुआ, ठीक है, ये कोई समांतर चतुर्भुज हुआ हमारे सामने, ठीक है भाई, देखिए अगर ये समांतर चतुर्भुज है, ये पॉइंट ए, ये पॉइंट बी, ये पॉइंट सी और ये पॉइंट डी, और मैं ए बी की लंबाई कितनी मान लूं, ए मान लूं, यानी कि इसकी लंबाई कितनी है दोस्तों, ए। आप ये जानते हो कि अगर ये ए है तो ये भी ए होगा, बिल्कुल होगा, ठीक है। और अगर मैं इसकी लंबाई बी डी की लंबाई बी मान लूं, क्या मान लूं भाई, बी मान लूं, बी मान लूं, तो बी सी बी है तो भाई ए डी भी तो बी होगा, ये भी तो बी होगा। आप कहोगे सर बिल्कुल ये भी बी होगा, समझ रहे बात को, ये भी क्या होगा, फिर बी होगा। आप कहोगे सर बिल्कुल बी होगा। अगर मैं इसके क्षेत्रफल की बात करूं, अगर मैं इसके क्षेत्रफल की बात करता हूं तो क्षेत्रफल के लिए करना क्या होगा, मुझे डी पॉइंट से यहां से एक हाइट डालनी पड़ेगी एच। ये क्या है, हाइट, ये क्या है, एच। इसकी हाइट कितनी होगी, एच, ठीक है ना। इसी तरीके से अगर मैं, इसी तरीके से अगर मैं डी पॉइंट से बीसी भुजा पर कोई हाइट डालता हूं, बीसी भुजा पर कोई इस तरीके से हाइट डालता हूं, इस तरीके से, तो यहां पे भी 90 डिग्री का, तो इसकी लंबाई मैं मान लेता हूं एल। क्लियर होगी बात। अगर मैं इस समांतर चतुर्भुज के एरिया की बात करता हूं, समांतर चतुर्भुज के एरिया की बात करता हूं, तो एरिया का जो फॉर्मूला होगा दोस्तों वो क्या होगा, base into height, base into height. Area का फॉर्मूला होगा बेस इंटू हाइट, यानी कि आधार गुणा ऊंचाई। क्लियर हुई बात यहाँ पे। अब ये बताइए, अगर मैं बेस ए बी को मानता हूं तो दोस्तों हाइट फिर मुझे ये लेनी पड़ेगी डी एम, इसको एम नाम दे देते हैं हम, इसको नाम दे दिया हमने एम और इसको नाम दे दिया हमने एन, ठीक है ना। अगर मैं बेस ए बी को मानता हूं तो हाइट हमें काउंट कौन सी करनी पड़ेगी, डीएम, यानी कि जो बेस होता है मेरे भाई उसी पर हाइट काउंट करते हैं। क्लियर हुई बात यहाँ पे, ठीक है। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि अगर हमारी हाइट, वो सॉरी बेस ए है तो हाइट कौन सी होगी दोस्तों, एच होगी, ठीक है। और अगर बेस में बी मानता हूं बी, तो हाइट दोस्तों क्या होगी, डी एन होगी, यानी कि एल होगी। तो क्या होगी, अगर बेस हम क्या मानते हैं बी, तो हाइट क्या होगी दोस्तों एल, तो इंटू एल। तो इसका मतलब ये दोनों बात एक होगी। तो एरिया का जो फॉर्मूला होगा मेरे भाई, एरिया का फॉर्मूला ये होगा, ठीक है ना, आधार गुणा ऊंचाई, आधार गुणा ऊंचाई। तो वो डिपेंड करेगा कि आप बेस क्या लेते हो, जो बेस लोगे उसी पर हाइट होनी चाहिए। तो ये क्या हुआ मेरे भाई, ये हुआ हमारा एरिया का फॉर्मूला, ठीक है। अगर मैं इसके परिमाप की बात करता हूं, अगर मैं किसकी बात करता हूं, परिमाप की बात करता हूं, तो परिमाप का फॉर्मूला क्या बनेगा, परिमाप का फॉर्मूला तो मैं पहले ही बता चुका हूं, चुका हूं आपको। पेरीमीटर का जो फॉर्मूला होता है वो जस्ट चारों भुजाओं का योगफल होगा, चारों साइड्स को जोड़ दो आपस में, वही क्या बनेगा, परिमाप बनेगा। यानी कि A B plus B C plus C D plus D A, यानी कि A plus A two A, B plus B two B, ठीक है ना। तो परिमाप क्या बनेगा, two into A plus B. जो हमने आयत का परिमाप पढ़ा वही सेम परिमाप का फॉर्मूला बनेगा, जो वही सेम परिमाप का फॉर्मूला बनेगा, two into A plus B. तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको समचतुर्भुज की पूरी थ्योरी और साथ में फॉर्मूले याद हो चुके होंगे, और समांतर चतुर्भुज की थ्योरी और साथ में आपको इसके भी फॉर्मूले याद हो चुके होंगे, ठीक है ना। बाकी जब हम क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करेंगे तब आपको और अच्छे से क्लियर होगा, है ना। देखिए तो सबसे पहले हमने क्या पढ़ा दोस्तों, सबसे पहले हमने समचतुर्भुज पढ़ा और समचतुर्भुज की थ्योरी पढ़ने के बाद हमने फॉर्मूले पढ़े। तो समचतुर्भुज के लिए फॉर्मूला क्या था, एरिया का, एरिया का फॉर्मूला था एक बटा दो D one into D two, यानी कि विकर्णों का गुणनफल का हाफ कर दिया। पेरीमीटर क्या हुआ दोस्तों, four into side, four into side, ये पैरामीटर हो गया, ठीक है ना। ये तो हुआ दोस्तों समचतुर्भुज के बारे में, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं किसकी, अब मैं, अगर मैं बात करता हूं किसकी, समांतर चतुर्भुज की। अगर मैं समांतर चतुर्भुज के एरिया की बात करता हूं तो एरिया क्या होगा दोस्तों, base into height, base into height, base into height. अब वो बेस यानी कि आधार डिपेंड करेगा कि आप आधार क्या लेते हो, उसी पर हाइट काउंट करनी है, ठीक है ना। और पेरीमीटर क्या होगा, पेरीमीटर होगा two into L plus B, लंबाई या चौड़ाई बोल दो या ए प्लस बी, ठीक है ना, ए प्लस बी, ठीक है ना। ये इसका फॉर्मूला हुआ समांतर चतुर्भुज का। तो हमें मेंसुरेशन में इन दो चीजों की जरूरत पड़ेगी दोस्तों। तो अगली जो वीडियो होगी वो समचतुर्भुज और समांतर चतुर्भुज के क्वेश्चनों पर हम प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है ना। तो अगर आप क्वेश्चनों पर प्रैक्टिस करना चाहते हो मेरे साथ तो सबसे पहले आपको ये थ्योरी और फॉर्मूले याद करने पड़ेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं ताकि वीडियो हमारी लंबी ना हो, ठीक है ना। और जितनी पिछली क्लास में अब तक पढ़ा चुका दोस्तों, अगर आपको वाकई में ही अच्छी लगती है, आप उनको देखते हो, आप उनको पसंद करते हो, तो दोस्तों लाइक और कमेंट, कमेंट तो करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप पॉजिटिव कमेंट करते हो तो हमें मोटिवेशन मिलेगा ताकि हम और भी बेहतर काम कर सकें, ठीक है ना भाई। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, नमस्कार दोस्तों, ठीक है, बाय।